वैज्ञानिकों के अनुसार एक आदमी को शादी से पहले करीब सात बार प्यार हो जाता है। हम किसी को पसंद करते हैं या नहीं, यह तय करने में हमारा दिमाग केवल चार मिनट का समय लेता है। जब आप किसी के काफी करीब हो जाते हैं तो उसके द्वारा भेजे गए मैसेज भी आपको उसकी आवाज में सुनाई देते हैं। जितना अधिक आप किसी से बात करते हैं, उतनी ही अधिक संभावना है कि आप उसके प्यार में पड़ जाएंगे। एक शोध में यह पाया गया कि जब किसी व्यक्ति को दर्द का अनुभव होता है और उस समय अगर वह अपने प्रेमी या प्रेमिका की छवि, फोटो को देखता है तो दर्द काफी हद तक कम हो जाता है। एक शोध के अनुसार जब लोग एक दूसरे के प्यार में होते हैं तो एक दूसरे की आंखों में देखने के महज तीन मिनट में उनका दिल एक साथ धड़कना शुरू कर देता है। एक रिसर्च में यह बात सामने आई है कि 20 सेकंड से ज्यादा समय तक एक दूसरे को गले लगाने वाले कपल्स का रिश्ता अच्छा और लंबे समय तक चलने वाला होता है। किसी विशेष व्यक्ति द्वारा भेजा गया एक छोटा सा संदेश आपको तुरंत तनाव से मुक्त कर सकता है और आपका पूरा मूड बदल सकता है। प्यार में पड़ना दुनिया के सबसे खतरनाक ड्रग्स कोकीन से भी ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि इन दोनों का हमारे दिमाग पर बेहद घातक असर होता है। ऑक्सीटोसिन, जिसे कभी-कभी लव हार्मोन के रूप में भी जाना जाता है, हमारे शरीर में सबसे अधिक तब उत्पन्न होता है जब हम अपने प्रेमी के साथ होते हैं। ताजा शोध में खुलासा हुआ है कि ऑक्सीटोसिन कुछ ही पलों में सिरदर्द, अकेलापन जैसी समस्याओं को ठीक कर सकता है। लड़कों को अक्सर ज्यादा बोलने वाली लड़कियां पसंद आती हैं, जबकि लड़कियों को अक्सर कम बोलने वाले लड़के पसंद आते हैं। दोनों लोगों में जब जोड़ा बनता है तो यह रिश्ता काफी लंबा चलता है। अक्सर लोग सोचते हैं कि अगर उनकी सोच मिलती है तो उनके प्यार का रिश्ता ज्यादा चलता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि जिनकी सोच मिलती है उनकी जोड़ी ज्यादा दिन तक नहीं चलती, बल्कि जो विपरीत सोच वाले होते हैं उनका रिश्ता काफी लंबा चलता है। मनोविज्ञान कहता है कि प्रेम में टूटे हुए लोग प्रेम के प्रति ज्यादा भावुक होते हैं। प्रेम में टूटे हुए लोग बात-बात पर भावुक हो जाते हैं।